हेलो स्टूडेंट्स, Maths zone के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। आज से हम क्लास इलेवन के बेसिक इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस और इंपॉर्टेंट एग्जांपल की सीरीज स्टार्ट करने वाले हैं। और आज के इस वीडियो में हम समुच्चय यानी चैप्टर नंबर फर्स्ट सेट के कुछ टॉपिक पढ़ेंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर करना मत भूलिएगा। तो समुच्चय क्या होता है देखते हैं परिभाषा। तो सेट की परिभाषा होती है सुपरिभाषित अवयवों का समूह। सुपरिभाषित, सुपरिभाषित अवयवों का समूह, सुपरिभाषित अवयवों का समूह क्या कहलाता है? समुच्चय कहलाता है, सेट कहलाता है। ठीक है, तो एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे मैंने बोल दिया एग्जाम्पल पांच देश, तो क्या ये एक समुच्चय होगा? क्या ये समुच्चय नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये सुपरिभाषित नहीं है। ठीक है ना, क्यों नहीं है? पांच देश कौन से? विकसित देश, विकासशील देश, कंगाल देश। ठीक है ना, तो वो कौन से देश है ये हमें परिभाषित नहीं है, तो ये समुच्चय नहीं होगा। अगर मैं यहाँ पे बोलूं पांच विकासशील देश, तो ये क्या हो जाएगा? समुच्चय हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं। ये कुछ समुच्चय के प्रकार हैं जो बेसिक आपको काम आएंगे इलेवेंथ और ट्वेल्थ में। सीधा सा आपको क्या करना है, एन जहां लिखा हुआ आता है उसका मतलब क्या है? वो प्राकृत संख्याओं का समुच्चय है। प्राकृत संख्याओं का क्या है? समुच्चय है। ठीक है, जेड का मतलब, कैपिटल जेड का मतलब क्या होता है? पूर्णांक। कैपिटल डब्ल्यू का मतलब पूर्ण संख्या, कैपिटल क्यू का मतलब परिमेय संख्या का समुच्चय। ठीक है, याद रखिएगा। टी का मतलब क्या होता है? अपरिमेय संख्या का समुच्चय, और आर का मतलब वास्तविक संख्या का समुच्चय। जेड प्लस याद रखिएगा, जेड प्लस क्या होता है? जेड प्लस होता है धनात्मक पूर्णांकों का समुच्चय। धनात्मक पूर्णांक का मतलब क्या है? माइनस की संख्या को नहीं लेना है। जेड प्लस ऋणात्मक, क्यू प्लस धनात्मक परिमेय संख्या, क्यू माइनस ऋणात्मक परिमेय संख्या, आर प्लस धनात्मक वास्तविक संख्या और आर माइनस ऋणात्मक वास्तविक संख्या का समुच्चय। जैसे मैं जेड प्लस, सॉरी यहाँ पे देख लेते हैं, पहले जेड देख लेते हैं। जेड क्या है? पूर्णांक है। पूर्णांक क्या होता है पता है ना आपको? जीरो, एक, दो, तीन, ऐसे माइनस एक, माइनस दो, माइनस तीन, ये सभी पूर्णांक है। अगर मैं जेड प्लस बात करता हूं तो मुझे सिर्फ धनात्मक वाले लेने हैं, जेड माइनस बात करता हूं तो सिर्फ ऋणात्मक वाले लेने हैं। ठीक है, आगे चलते हैं कि आप समुच्चय को किस प्रकार से निरूपित कर सकते हैं, निरूपण कितने प्रकार से किया जा सकता है। तो निरूपण किया जा सकता है दो प्रकार से, समुच्चय का निरूपण। ठीक है, समुच्चय का निरूपण, कितने प्रकार से आप लिख सकते हैं। तो पहला है रोस्टर, पहला क्या है? रोस्टर, सारणीबद्ध रूप। तो इसमें क्या है, परिभाषा मत देखिएगा, परिभाषा थोड़ी किताब में ऐसे लिखी हुई है, आपको सीधे एग्जाम्पल से समझना है। तो परिभाषा नहीं देख के अपन एग्जाम्पल से समझते हैं कहना क्या चाहता है। अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पे एप्पल लिखता हूँ और इसका मुझे बोलना है कि भाई इसका समुच्चय बनाओ, इसका क्या बनाओ, समुच्चय। तो आप क्या करेंगे, मंजिला कोष्टक लगाएंगे, A comma P comma L comma E. तो इससे एक बात पता चलती है कि रोस्टर रूप में, किसमें, रोस्टर में, रोस्टर में कभी भी पुनरावर्ती नहीं होती, पुनरावर्ती नहीं होती, ठीक है, नहीं होती है, पुनरावर्ती नहीं होती है, वापस नहीं लिखते। देखिए यार दो बार पी आया, यहां पर एक ही बार लिखा गया, ठीक है। तो ये होता है हमारे पास रोस्टर रूप। कॉमा लगाते हैं बीच में, ब्रैकेट आपको याद रखना पड़ेगा, मंजिला कोष्टक लगाना। तो ये हो गया आपके पास। अब आगे चलते हैं, दूसरा है समुच्चय निर्माण रूप। अब ये समुच्चय निर्माण रूप क्या है वो देखते हैं। तो समुच्चय निर्माण रूप में आपको एक चीज याद रखनी है कि हमेशा इसकी स्टार्टिंग इस प्रकार से होती है, एक्स कॉलन, इसको बोलते हैं कॉलन, इसको क्या बोलेंगे, कॉलन एक्स, और फिर आगे इसके बाद में आगे कोई चीज लिखी होती है जैसा एग्जांपल पूछता है, ठीक है। तो ये याद रखिएगा एक्स कॉलन एक्स। तो जैसे अभी मैंने रोस्टर रूप में क्या लिखा था, रोस्टर रूप में मैंने लिखा था ए ई आई ओ यू और ई, जैसे मैंने ये लिख दिया रोस्टर रूप में, ये अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर है। तो मैं इसका समुच्चय निर्माण कैसे करूंगा भाई, देखिएगा समुच्चय निर्माण, समुच्चय निर्माण तो वो होगा इस प्रकार से एक्स कॉलन एक्स, ठीक है। ये क्या है, अंग्रेजी वर्णमाला के स्वर हैं, तो हम लिखेंगे एक्स क्या है, अंग्रेजी वर्णमाला का स्वर, ठीक है। तो इस प्रकार से एक्स कॉलन एक्स, ठीक है, तो ये लिखी जाएगी, इस प्रकार से आपको लिखना है। रोस्टर रूप पता चल गया, समुच्चय निर्माण रूप आपको पता चल गया होगा कि एक्स कॉलन एक्स ये फिक्स है, आगे स्टडी में ऐसे लिखना है। एक और एग्जांपल लेते हैं, आपको आप पूरा आइडिया लग जाएगा, ठीक है। इसको हटा देते हैं। मैंने यहां लिखा दो चार छह आठ और दस, ये कौन सा है, रोस्टर, ठीक है। अब समुच्चय निर्माण रूप में बता रहा हूं मैं, तो इसको कैसे लिखेंगे, इसको अपन लिखेंगे कैसे देखते हैं। सबसे पहले लिखेंगे एक्स कॉलन एक्स, फिक्स है। अब यहाँ पे पता चल रहा है ये दो के गुणज है, तो एक्स बराबर हम क्या लिख देंगे, दो एन, क्या लिख देंगे, दो एन, ठीक है। जहां <clears throat> सॉरी जहां एन का मान एक से लेकर पांच तक है, एक, दो, तीन, चार, पांच रखेंगे यहाँ पे दो एन में, तो दो एकम दो, दो दूनी चार, दो तिया छह, दो चौक आठ, दो पंजे दस। तो ये हो गया रोस्टर, ये हो गया समुच्चय निर्माण। ठीक है, तो आगे चलते हैं और देखते हैं समुच्चय के प्रकार। अब हमारे पास टॉपिक है प्रकार। उन प्रकारों में सबसे इंपॉर्टेंट है रिक्त समुच्चय। क्या है? रिक्त समुच्चय। तो इसको भी समझ लेते हैं, परिभाषा देखने की जरूरत नहीं है, और अगर देखते हैं तो आपको थोड़ा अजीब सा लगेगा कि परिभाषा से कोई चीज समझ में नहीं आती इलेवन ट्वेल्थ में, आपको एग्जाम्पल से समझ में आएगी। तो सबसे पहले हम बात करते हैं रिक्त समुच्चय होता क्या है। तो रिक्त समुच्चय नाम से पता चल रहा है रिक्त होना चाहिए। रिक्त होने का मतलब कोई अवयव नहीं हो, कोई भी अवयव नहीं हो। इसको किससे प्रदर्शित करते हैं? फाई से, या फिर इस प्रकार से। ठीक है, कोई भी अवयव नहीं होगा, कोई भी अवयव नहीं होगा, नहीं, कोई भी नहीं होता। ठीक है, ऐसा समुच्चय जिसमें कोई भी अवयव नहीं होता है उसको हम रिक्त समुच्चय बोलते हैं। यही यहाँ पर परिभाषा लिखी हुई है, तो बिल्कुल इजी तरीके से आपको समझ में आ गया। ठीक है, एग्जाम्पल लेते हैं और देखते हैं कि ये क्या कहना चाहता है। जैसे मैंने यहाँ पे बोला, इसको यहाँ पे ये देखिए एग्जाम्पल ही देख लीजिए, ये ए दिया हुआ है आपके पास, ठीक है, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ ए दिया हुआ है, x कॉलन एक्स स्क्वायर बराबर तीन, ठीक है, और x एक प्राकृत संख्या, x एक क्या है? प्राकृत संख्या। अब देखिए एक्स स्क्वायर बराबर तीन है, एक्स स्क्वायर बराबर तीन है, तो जब मैं इसका वर्गमूल लूंगा, जब इसका क्या लूंगे वर्गमूल, तो x का मान क्या आएगा? x का मान आएगा प्लस माइनस अंडर रूट तीन, प्लस माइनस अंडर रूट तीन। तो क्या प्लस माइनस अंडर रूट तीन प्राकृत संख्या होती है क्या? प्लस माइनस अंडर रूट तीन प्राकृत संख्या नहीं होती है। तो इसका मतलब ये जो a है वो रिक्त समुच्चय, वो क्या है? रिक्त समुच्चय। आई क्या बात समझ में आपको? आपको डाउट रहता है आप कमेंट बॉक्स में लिख दीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो में वो भी डाउट क्लियर करेंगे। तो याद क्या रखना है, जो चीज संभव है ही नहीं, जिसका पॉसिबिलिटी नहीं है, तो वो रिक्त समुच्चय। जैसे ये संभव नहीं है तो इस समुच्चय में कोई अवयव आएगा क्या? कोई अवयव आएगा ही नहीं। ठीक है, आगे चलते हैं। फिर हमारे पास आता है परिमित और अपरिमित, दो जने आते हैं, परिमित और अपरिमित। तो इनका तो नाम से पता चल जाएगा तो आपको, जिसमें अवयवों को क्या कर सकते हैं, अवयवों को क्या कर सकते हैं, गिन सकते हैं। ऐसे समुच्चय जिसमें अवयवों को गिन सकते हैं परिमित कहलाते हैं। ऐसे समुच्चय जिसमें अवयवों को नहीं गिन सकते, नहीं गिन सकते, उसको अपरिमित समुच्चय कहते हैं। एग्जाम्पल ले लेते हैं, जैसे एक दो तीन डॉट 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 लगाने के बाद में मैंने लिख दिया सौ, और यहाँ पे मैंने लिख दिया एक दो तीन और पीछे तीन लगा के डॉट छोड़ दिया। तो इन दोनों में अंतर, यहाँ पे लास्ट संख्या आई है तो हम गिन सकते हैं, यहाँ पर लास्ट संख्या नहीं आई इसका मतलब ये अनंत तक जा सकता है। तो जब अनंत तक जाता है तो अपरिमित, जिसको हम गिन नहीं सकते। तो ये जो भी है, एन है, डब्ल्यू है, क्यू है, जेड है, ये सब अपरिमित होते हैं, अभी हमने जो पढ़े थे पहले। ठीक, आगे चलते हैं। फिर हमारे पास आता है एकल समुच्चय। नाम से पता चल रहा है एकल यानी अकेला, यानी इसमें क्या होगा, केवल एक अवयव होगा, केवल एक अवयव हो, केवल एक अवयव। वन मत लिखिएगा वरना आप कंफ्यूज हो जाएंगे। एक अवयव ही हो मतलब क्या है, जैसे मैंने लिख दिया माइनस चार, ये एक है, सौ एक है, माइनस दो सौ एक है, एक्स एक है, तो ये सभी एक जना ही है। जब किसी समुच्चय में केवल एक ही अवयव होता है तो उस समुच्चय को हम एकल समुच्चय कहते हैं। बिल्कुल इजी परिभाषा आपको याद हो जाएगी। फिर हमारे पास आता है समान समुच्चय और समतुल्य समुच्चय, ठीक है ना। तो देखते हैं ये क्या कहते हैं दोनों। समान समुच्चय, ऐसे समुच्चय, ऐसे समुच्चय जिसमें क्या हो, अवयव समान हो, क्या हो, अवयव समान। ऐसे समुच्चय जिसमें क्या हो, अवयवों की संख्या समान हो। ये आपकी किताब में नहीं है, एनसीईआरटी की किताब में, ठीक है ना, मैं एक्स्ट्रा लिखवा रहा हूं। अवयवों की संख्या समान मतलब क्या है, एग्जांपल से देखते हैं। A one two three, B three two one, ये दोनों सेम है, भले ही आगे पीछे लिखे हुए हैं अवयव, अवयवों का क्रम महत्वपूर्ण नहीं होता यहाँ पे, दोनों सेम है, तो इसका मतलब ये क्या है, समान है। ये क्या है, समान, ठीक है। अगर मैं यहां लेता हूं ए वन टू थ्री, बी लेता हूं मैं यहां पर एक्स वाई जेड, तो इसमें अवयवों की संख्या कितनी, तीन, इसमें अवयवों की संख्या कितनी, तीन, यानी कि अवयवों की संख्या किस प्रकार से प्रदर्शित करते हैं, एन ए बराबर तीन, एन बी बराबर तीन। ये एन ए का मतलब है, यहाँ पे भाषा लिख देता हूं मैं, एन ए का मतलब क्या होगा, एन ए का मतलब होगा समुच्चय में अवयवों की संख्या, समुच्चय में अवयवों की संख्या, ठीक है। इन दोनों में तीन तीन है, इसका मतलब ये क्या हो गए, ये दोनों क्या हो गए भाई, ये दोनों हो गए समतुल्य, समतुल्य। तो ये समान और ये समतुल्य। आराम से आपको परिभाषा याद हो जाएगी। परिभाषा क्या कहती है, ऐसे समुच्चय जिसमें अवयव क्या हो, समान हो, ऐसे समुच्चय जिसमें अवयवों की संख्या समान हो, ठीक है। अवयवों की संख्या क्या होती है इसमें, समान होती है। तो इस प्रकार से हमने ये पढ़े हैं रिक्त समुच्चय, एकल समुच्चय, समान समुच्चय, सहतुल्य समुच्चय, समतुल्य समुच्चय। तो इस प्रकार से हमने आज की वीडियो में समुच्चय की परिभाषा पढ़ी। समुच्चय की परिभाषा के साथ साथ हमने पढ़ा कि समुच्चय को कितने प्रकार से लिखते हैं और समुच्चय के प्रकार पढ़े हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे उप समुच्चय, सार्वत्रिक समुच्चय, वेन आरेख भी पढ़ेंगे। तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखना मत भूलिएगा। आपका एक एक कमेंट, आपका एक एक लाइक हमें प्रोत्साहन देता है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.